Hello friend, welcome to this channel Sudhir technical. आज के वीडियो में हम सोलर 5/2 डायरेक्शनल और 5/3 के कनेक्शन जो pneumatic connection कहलाते हैं वो किस प्रकार से किए जाते हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे और प्रैक्टिकली आपको डेमोन्स्ट्रेशन करके भी बताएंगे कि वाल्व के कनेक्शन कैसे होते हैं। क्योंकि solenoid valve के ऊपर कुछ कनेक्शन दिए होते हैं जो कि कनेक्शन डायग्राम बेसिकली बहुत से लोगों को समझ में नहीं आते हैं। इस वीडियो में हम वो सब कनेक्शन न्यूमेटिक के जो कनेक्शन डायग्राम है वो हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे ताकि आप किसी भी न्यूमेटिक वॉल का उसके एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग कनेक्शन कर सकें। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ। पहले पार्ट में 5/2 और 3/2 के कनेक्शन देख लेते हैं, फिर हम सेकेंड पार्ट में इसके डायरेक्शनल और 5/3 वॉल के कनेक्शन समझेंगे।
फ्रेंड्स, अब हम इस वीडियो में समझ लेते हैं कि solenoid valve 3/2 जो होते हैं उसके अंदर जो pneumatic connection होते हैं इंजीनियरिंग ड्राइंग के हिसाब से किस प्रकार से किए जाने चाहिए। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं, ये 3/2 solenoid valve है जिसमें ये दो पोर्ट एक साइड है जिसमें 1 और 3 नंबर का पोर्ट दिया हुआ है और इसके अलावा 2 नंबर पोर्ट जो कि यहाँ दिया हुआ है। और इस पोर्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम इसमें न्यूमेटिक कनेक्टर कनेक्ट करते हैं और इसको इनपुट आउटपुट देंगे। यहाँ पे जैसे कि इसमें दिया हुआ है, मेंशन किया हुआ है कि 1 नंबर जो है 1 नंबर इनपुट के लिए गया है, एयर प्रेशर इनपुट में जाएगा। इसको क्योंकि ये बहुत ही स्मॉल लेटर में दिया हुआ, बहुत ही स्मॉल है, तो ये हम इसको क्लियरिटी से नहीं देख पाएंगे। इसके लिए मैंने इसका डायग्राम यहाँ पे बनाया हुआ है। इंजीनियरिंग ड्राइंग के अकॉर्डिंग इसके हम न्यूमेटिक के कनेक्शन समझ लेंगे कि सबसे पहले यहाँ पे हम जब या न्यूमेटिक प्रेशर की सप्लाई देते हैं तो ये नॉर्मल कंडीशन में इसमें कोई भी आउटपुट जनरेट नहीं होगा। यहाँ से ये 2 नंबर आउट जनरेट नहीं होगा। जब हम यहाँ पे मैनुअली जैसे इसे यहाँ से प्रेस कर देंगे, इसको यहाँ से प्रेस करेंगे या फिर यहाँ पे कॉइल में कोई सप्लाई देंगे, इस कॉइल में सप्लाई देंगे तो ये प्लेंजर ऑपरेट हो जाएगा। तो ये इसके अंदर जो स्पूल लगा होता है वो अपनी जगह से शिफ्ट हो जाएगा। जैसे ये शिफ्ट होगा तो ये जो है 1 नंबर से जो है 1 नंबर से ये 2 नंबर में एयर चली जाएगी और ये आउटपुट जनरेट हो जाएगा। इसका जो आउटपुट है 2 नंबर पोर्ट से बाहर निकल आएगा और बाहर इसका यूज़ सिंगल जो 3/2 होता है इसका ये कोई स्प्रिंग ऑपरेटेड वाल्व वगैरह होते हैं उनमें इस टाइप के वाल्व का यूज़ किया जाता है जहाँ पे हम सिंगल एयर प्रेशर का यूज़ करते हैं। इस वीडियो में आपने समझ लिया कि 3/2 जो वॉल होता है उसमें डायग्राम के अकॉर्डिंग किस प्रकार से हम कनेक्शन करते हैं।
अब हम फ्रेंड इस video में जानेंगे कि 5/2 वॉल के इसके ड्राइंग, न्यूमेटिक जो ड्राइंग दी होती है, इंजीनियरिंग ड्राइंग, उसके अकॉर्डिंग कैसे कनेक्शन किए जाते हैं। इसमें जो ड्राइंग्स होती है ये ऑलरेडी न्यूमेटिक जो ड्राइंग होती है ये इसमें बनी होती है। ये काफ़ी स्मॉल लेटर में दी हुई है, इसलिए आप यहाँ पे समझ नहीं पाएंगे। इसका भी मैंने इसको अच्छी तरह से डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए, ताकि आप अच्छी तरह समझ पाएँ, इसको यहाँ पे मैंने बनाया हुआ है। इसके अकॉर्डिंग आप इसको समझ पाएंगे कि इसमें 5/2 के जो वॉल होते हैं इसमें यहाँ 3 होल दिए होते हैं, जिसमें 2 साइलेंसर या एयर एग्जॉस्ट के लिए होते हैं और एक ये सप्लाई के लिए होता है, और यहाँ 2 होते हैं जो कि एयर एक कंडीशन में ओपन के लिए और दूसरा क्लोज कमांड देने के लिए, किसी भी सिलेंडर को क्लोज या ओपन कमांड देने के लिए यूज़ किया जाता है। अब हम यहाँ समझ लेते हैं, यहाँ ऊपर दिया हुआ है एक न्यूमेटिक सिलेंडर दिया हुआ है, जिसको हम इसके अकॉर्डिंग बताएंगे कि ये कैसे ऑपरेट होगा। यहाँ पे जब हम नॉर्मल कंडीशन जब हम एक नंबर से जब इसको न्यूमेटिक सप्लाई देते हैं, तो ये 2 नंबर से आउटपुट जनरेट, ये आउट होता है। जैसे ही 2 नंबर से आउट होता है तो उस कंडीशन में सिलेंडर क्लोज रहता है और सिलेंडर क्लोज रहता है। और यहाँ 4 नंबर से जो आउट होता है, इसका जो 4 नंबर जो आउट होता है तो 4 नंबर से ये एग्जॉस्ट हो जाता है, 4 से जाता है और 5 से एग्जॉस्ट हो जाता है, जैसा कि इसमें दिया हुआ है। से आएगा और 5 से एग्जॉस्ट हो जाएगा। अब जब हम इसमें कोई मैनुअली प्रेस्ड करेंगे या फिर इसके अलावा इसकी कॉइल में कोई सप्लाई देंगे, जब हम इसको कॉइल सप्लाई देंगे तो ये एनर्जाइज हो जाएगा और इसका स्पूल जो है यहाँ पे जो इसमें दिया हुआ है पॉयलेट से प्रेशराइज हो गए, स्पूल पीछे की तरफ सरकेगा। जैसे ही पीछे की तरफ सरकेगा तो ये इस कंडीशन में आ जाएगा। इस कंडीशन का मतलब ये है एयर की जो सप्लाई आएगी वो 1 से जाएगी और 4 से आउट हो जाएगी। 1 से आएगी, 4 से आउट होगी, तो 4 से तो न्यूमेटिक कनेक्टर के कनेक्शन इसके और इसके बीच में होंगे और इसके और इसके बीच में जो pneumatic connection होंगे तो यहाँ से न्यूमेटिक प्रेशर जनरेट होगा जो कि इस सिलेंडर को आगे की तरफ से प्रेशराइज करेगा। और यहाँ से जो प्रेशर जनरेट होगा जिससे जो एयर एग्जॉस्ट होगी 2 नंबर से, ये 2 नंबर की एग्जॉस्ट एयर इसमें आ जाएगी, इस वॉल में आएगी 2 नंबर से, और 3 नंबर से बाहर एग्जॉस्ट हो जाएगी। ये 2 से आके 3 नंबर से बाहर हो जाएगी। इस प्रकार ये सिलेंडर वर्क करेगा। और दोबारा जब हम इसको दोबारा इसकी सप्लाई को क्लोज करेंगे, जैसे ही क्लोज करेंगे तो ये दोबारा इस कंडीशन में आ जाएगा। इस कंडीशन में क्या होगा कि यहाँ पे जो 1 नंबर है वो 2 नंबर, 1 से जो आ रही है एयर वो 4 की जगह 2 में शिफ्ट हो जाएगी। 2 में शिफ्ट होगी तो ये सिलेंडर ये सिलेंडर में सप्लाई यहाँ पे आएगी और इसके बाद ये सिलेंडर द्वारा क्लोज कंडीशन में हो जाएगा, ये क्लोज हो जाएगा और क्लोज होगा तो यहाँ से 4 नंबर जो एग्जॉस्ट हो रहा है वो 4 नंबर एग्जॉस्ट होके यहाँ 5 नंबर से आउट हो जाएगा। इस प्रकार 5/2 जो solenoid valve होता है वो वर्क करता है। इसमें मैं बहुत ही आसान भाषा में आपको इस ड्राइंग के माध्यम से बताने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप इसमें दी हुई ड्राइंग के अकॉर्डिंग इस solenoid valve को कनेक्ट कर सकें, क्योंकि कई बार हम जब फील्ड में वर्क करते हैं, काम करते हैं और कनेक्शन करते हैं तो इसमें बहुत से कंफ्यूजन के कारण वो न्यूमेटिक के कनेक्टर गलत डायरेक्शन में लग जाते हैं।
I hope मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप इन वीडियो के माध्यम से solenoid valve के कनेक्शन करना समझ गए होंगे कि pneumatic connection के किस प्रकार से किए जाते हैं। दोस्तों, मैं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग आपको बहुत से इंडस्ट्री में इलेक्ट्रिकल और इंस्ट्रूमेंटेशन के बहुत से इक्विपमेंट और कंपोनेंट्स के बारे में नॉलेज देता रहता हूं और मैं एक्सपीरियंस से आपको शेयर करता रहता हूं। तो दोस्तों, मेरे साथ बने रहिए और इंस्ट्रूमेंट और इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, ताकि आप मुझसे जुड़े रहें। तो दोस्तों, इसी प्रकार अब नए वीडियो के साथ मिलूंगा। Thanks for watching. जय हिंद।